तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस Geography के क्लास में। आज का क्लास ट्वेल्व क्लास का है, बहुत ही शानदार है। और आपको देखिए ये जो भी हम पढ़ाएंगे उसका PDF Gyapan Academy official Telegram channel पर डायरेक्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब फ्री में मिल जाएगा। उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, बस आपकी तैयारी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। पैसा कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है, बस आप तैयार बहुत बढ़िया से तैयारी कर लीजिए और मार्क्स कम से कम आप लाइए। देखिए 450 प्लस अगर तैयारी अच्छी रही तो आ सकता है, अगर कम भी आए तो 400 आप प्लस ला सकते हैं, ठीक है। हिस्ट्री और Geography डीपली आपको हम समझा समझा देंगे, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, दीर्घ उत्तरीय भी आपको हम बता देंगे, ठीक है। हम वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे जो एग्जाम में लगभग लगभग 90% आने की संभावना रहेगी। तो हम क्लास को शुरू करते हैं बिना देर किए। यहाँ देखिए ये किताब बुक नंबर 2 का है। यहाँ देखिए, पहले आप बताइए नियोजन का मतलब क्या होता है। नियोजन माने होता है प्लानिंग। अब कोई भी काम करने से पहले प्लानिंग करते हैं ना, तो वही है प्लानिंग, उसको हिंदी में नियोजन बोला गया है, इसीलिए थोड़ा टफ लग रहा होगा। नियोजन का कार्य भारत में किसे सौंपा गया है, यानी कि भारत को आगे बढ़ाने के लिए भारत में कोई प्लानिंग करेगा ना, तो प्लानिंग का कार्य किसे सौंपा गया, तो प्लानिंग कमीशन को सौंपा गया, यानी कि प्लानिंग, प्लानिंग कमीशन को योजना आयोग बोलते हैं। योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च को हुआ था, याद रखिएगा ये भी, ये 15 मार्च 1950 को हुआ था। इसका काम है प्लानिंग करना, ठीक है। और इसका एक और काम था, ये प्लानिंग करके इसी ने नियम लगाया था कि हर 5 साल पर डेवलपमेंट चेक किया जाएगा कि देश कितना आगे बढ़ा। तो देखना इलेक्शन 5-5 साल पर होता है कि नहीं, तो ये योजना आयोग की ही then है, जिसे पंचवर्षीय योजना भी कहते हैं। यहाँ देखिए लिख भी दिए हैं हम, योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च, यहाँ 15 याद रखिएगा 15, और यहाँ भी 5 याद रखिएगा 15, यानी 15 मार्च 1950 को जब संविधान लागू हुआ था ना 1950 में, उसी वक्त भाई संविधान तो बन गया ना देश का नियम, तो उसी वक्त ये लग गया था। 5 वर्षों के लिए आर्थिक विकास को ये बताता है कि 5 वर्ष में आपका कितना देश विकास किया। अब इसके मेन अध्यक्ष होते कौन है, तो प्रधानमंत्री होते हैं। तो अभी के हिसाब से योजना आयोग के अध्यक्ष कौन है, अभी के हिसाब से आपके योजना आयोग के मोदी जी हैं, नरेंद्र मोदी हैं, ठीक है। लेकिन जब ये स्थापना हुआ था उस वक्त प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। अध्यक्ष नहीं होगा, पदेन अध्यक्ष होगा। अब कहिएगा सर अध्यक्ष और पदेन अध्यक्ष में क्या अंतर है? देखिए अध्यक्ष जो स्पेशल उसी के लिए बहाल हो, अब पदेन अध्यक्ष माने पहले से किसी पद पर हो, ये भी संभाल रहे हो, योजना आयोग को भी संभाल रहे हो, तो ऑलरेडी वो प्रधानमंत्री के पद पर है, इसी को पदेन अध्यक्ष कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, इसको तो देखिए तो टिक लगाइए। भारत में पहली बार पंचवर्षीय योजना, तो 1950 में तो योजना बना, प्लानिंग कमीशन बना, और इन्होंने बोला कि अगला साल से, ठीक है, हर वर्ष 5-5 साल पर क्या होगा, पंचवर्षीय योजना की शुरुआत होगी। तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ छप्पन तक चला, तो शुरुआत पूछे हैं तो इक्यावन में हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। और एक और चीज़ बता दें, और आखिरी मात्र यहाँ पे बारहवीं पंचवर्षीय योजना है जो कब शुरू किया है, 2012 में शुरू किया गया था। बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012 में, पाँच साल गिन लो, कब तक चला होगा, सॉरी 2017 तक चला होगा। कब तक चला होगा, 2017। तो बारहवीं और पहला जरूर पूछता है, ये याद रखिएगा। चलिए यहाँ देख भी लीजिए, यहाँ पहली पंचवर्षीय योजना 50 से छप्पन और बारहवीं पंचवर्षीय योजना क्या हो जाएगा, 12 से 17 तक चला है, तो बारहवीं 12 से शुरू हुआ है, ठीक है। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर तीन है, बहुत मस्त क्वेश्चन है, इसको आप देखिए। यहाँ पे किस पंचवर्षीय योजना के तहत जनजाति एवं पिछड़े वर्ग में संरचना को विकसित किया गया है। पंचवर्षीय योजना हुआ था तो कितने नंबर का पंचवर्षीय योजना है, ठीक है, जिसमें जनजातियों के बारे में चर्चा किया गया है। हर पाँच साल पर डेवलपमेंट होगा, तो कोई होगा पाँच साल वाला, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ तिरानवे से अंठानवे तक ये चला है। कोई कोई पंचवर्षीय योजना बहुत पहले ही खत्म कर दिया गया, कोई कारण होगा लड़ाई वड़ाई, जैसे उन्नीस सौ पैंसठ वाला देखिएगा तो उस समय पाकिस्तान से लड़ाई चल रहा था तो ख़त्म कर दिया गया। पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, पर्वत क्षेत्र में विकास कितना हो रहा है उसके लिए पांचवी पंचवर्षीय योजना। अब कहेगा तो सुनिए, इसको ध्यान से समझिए बाबू। यहाँ हम कह रहे हैं कि पांचवी पंचवर्षीय योजना में किस बात का चर्चा ज़्यादा हुआ था, तो पर्वतीय क्षेत्र काहे नहीं विकास कर रहा है भाई, तो प से पर्वत, प से पंचवर्षीय योजना याद रखिएगा उन्नीस सौ चौहत्तर से यहाँ अठहत्तर तक, एक साल पहले ही ये बंद कर दिया गया है। चलिए अब यहाँ की बात करते हैं, सूखा संभावित क्षेत्र, जहाँ सुखाड़ होता है तो उसको भी तो पंचवर्षीय योजना में राय होगा ना जी, पाँच पाँच साल का होगा, नेता लोग राय करेंगे, तो चार नंबर का पंचवर्षीय योजना है, टिक भी कर दे रहे हैं ताकि आपको पीडीएफ लेने में दिक्कत नहीं होगा, और ट्रिक भी बता दे रहे हैं। ये देखिए ये हिमालय का है, कहाँ का है, हिमाचल प्रदेश की जनजाति है जिसका नाम है भरमौर जनजाति क्षेत्र। हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में रहती है, तो चंबा जिले में रहती है। चंबा देखिए ना, नेपाली चामचुम की तरह लग भी रहा है, ठीक है। यहाँ देखिए इक्कीस नवंबर 1975 से यह अनुसूचित जाति क्षेत्र हो गया है। जो ये है ना भरमौर, ये अनुसूचित जाति बदल गया है। कब बदल गया है, उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है। उसके बाद से एक Objective दो तीन बार एग्जाम में पूछा है, इसको देखिएगा। भरमौर जनजाति को यहाँ पे लिखिएगा समन्वित जनजाति विकास परियोजना का दर्जा दिया गया है। याद रखिएगा समन्वित विकास परियोजना का दर्जा दिया गया है किस जनजाति को, भरमौर जनजाति को। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ देखते हैं, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। 2011 में भरमौर जनजाति की जनसंख्या कितनी थी, तो तेरह तिया उनतालीस। देख लीजिए पहाड़ा कौन मैच कर रहा है, तो यहाँ तेरह है, यहाँ उनतालीस है, तेरह तिया उनतालीस यानी उनतालीस हजार एक सौ तेरह मात्र यहाँ पे जनसंख्या था, ठीक है। यहाँ देखिए, और मान लीजिए कि अगर पूरा इस इस ग्रुप में हिमाचल प्रदेश को मान लीजिए और पूरा का पूरा इसमें भरमौर जनजाति हो, तो वहाँ पे प्रति वर्ग किलोमीटर यानी एक वर्ग किलोमीटर को घेर दो तो मात्र इसमें इक्कीस लोग रहते हैं। इधर से एक किलोमीटर, इधर से एक, इधर से एक, इधर से एक, ऐसे कर दे तो इक्कीस लोग रहते हैं। इसी को कहते हैं इक्कीस वर्ग किलोमीटर इसका घनत्व था।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है एहरलिच, याद रखिएगा एहरलिच द पॉपुलेशन बम की शुरुआत, एक पुस्तक है, एहरलिच ने एक शुरू किया था पुस्तक, ठीक है, उसका नाम था द पॉपुलेशन बम, वो शुरू किया था उन्नीस सौ अड़सठ में। कब किया था? उन्नीस सौ अड़सठ। एक नौ नौ को पलट दो छः, इसको इसको को पलटे थे तो इसको वो कम करके लिख दो, उन्नीस सौ अड़सठ में बम फट गया, ठीक है, फटा नहीं पुस्तक है। यहाँ देखिए द लिमिट टू, टू होगा, गलती हो गया, टू ग्रोथ उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है, मिडोस की पुस्तक है। मिडोस की पुस्तक का क्या नाम है ये भी पूछ सकता है, इसीलिए तो बोल रहे हैं हम कम कराते हैं लेकिन क्वेश्चन में भी क्वेश्चन आता है। मिडोस की पुस्तक उन्नीस सौ बहत्तर में छपा, मिडोस की पुस्तक का क्या नाम था? द लिमिट टू ग्रोथ, ठीक है। सुनिए याद कैसे कीजिएगा, जब नहीं याद हो ना कुछ मत कीजिए, हाथ पर मात्र एक से दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, ठीक है, उसको एक घंटा दो घंटा देखते रहिए, बस ज़्यादा नहीं, ज़्यादा कीजिएगा तो दिक्कत हो जाएगा, एक से दो घंटा देखिएगा याद हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर में मिडोस की पुस्तक ब्रांटलैंड रिपोर्ट कब पारित हुआ था? तो ये हुआ था अठारह उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में, यहाँ ऑप्शन में भी लिखा गया उन्नीस सौ सतासी। चलिए अब थोड़ा सा आ रहे हैं इंदिरा गांधी नहर के बारे में जानकारी लें। भारत का सबसे बड़ा नहर इंदिरा गांधी नहर है, ये याद कर लीजिएगा। इसे राजस्थान नहर भी कहते हैं, इसे राजस्थान का मरुगंगा, क्योंकि राजस्थान में पानी तो है नहीं, बालू ही ज़्यादा था, तो वहाँ पे ये नहर वहाँ की स्थिति को देख कर देख करके बनाया गया था मरुगंगा। राजस्थान की मरुगंगा, राजस्थान की जीवन रेखा सब किसे कहते हैं? इंदिरा गांधी को, सॉरी इंदिरा गांधी को नहीं, इंदिरा गांधी नहर को कहते हैं, जो छः सौ उनचास किलोमीटर में फैला हुआ है। इसको बनवाया किसने था? तो उन्नीस सौ अड़तालीस, अपने आज़ादी के एक साल के बाद एक इंजीनियर थे कंवर सेन, ठीक है, इन्होंने बनवाया था। राजस्थान का भागीरथी भी इसको कहते हैं, ठीक है। अब ये जो थे ये कहाँ के थे? तो बीकानेर राज्य में राजस्थान नहर के विचार, ये बीकानेर राज्य के थे। कौन? ये इंजीनियर कंवर सेन, ठीक है। अब बात आता है, सुनिएगा ध्यान से, ये किस नदी कहाँ पे बना है? तो इधर से चल रही थी ब्यास, नहीं सतलज, और इधर से आ गई थी ब्यास, और आ करके जहाँ मिली ना तो इतना ज़्यादा पानी हो गया, ठीक है। तो मान लो कि फिर आगे बढ़ेगी तो दिक्कत होगा। और इधर है राजस्थान, नीचे कहाँ है राजस्थान, तो सोचा गया यहाँ पे बना देते हैं बांध, और यहाँ से राजस्थान में भी पानी देते हैं, नहर निकाल देते हैं, तो ये कंडीशन आपकी आगे देखने को मिलेगा। राजस्थान वाला आ गया थार का। थार के मरुस्थल की सिंचाई करने के लिए इंदिरा गांधी नहर का उद्गम कहाँ से किया गया? तो ये हरिके बैराज से किया गया था। कहाँ से किया गया था? हरिके बैराज, याद रखिएगा। हरिके बैराज किसको कहते हैं? वही बात है, इधर से गई कौन? सतलुज, और हाँ यहाँ पे हो जाएगा सतलुज, ठीक है, और इधर से गई ब्यास, और जहाँ पे इधर, एक मिनट आपको ठीक से समझा दे, ये हो गया मान लीजिए आपका इंडिया का मैप, इधर से आई सतलुज, इधर से आई ब्यास, और यहीं से राजस्थान की सिंचाई करने के लिए, इधर राजस्थान है, करने के लिए यहाँ जो बांध बनाए गए इसे हरिके बैराज कहते हैं, ठीक है। चलिए इंदिरा गांधी नहर यहाँ देख सकते हैं। इंदिरा गांधी नहर किस राज्य का महत्वाकांक्षी परियोजना है? तो ये है राजस्थान का, ठीक है, इंदिरा गांधी नहर।
यहाँ देखिए, एशिया का सबसे बड़ा, सबसे बड़ी मानव निर्मित परियोजना उन्नीस सौ अंठानवे में तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद बल्लभ पंत द्वारा ये बनाया गया था। किसके द्वारा? गोविंद वल्लभ पंत, ठीक है। और ये आप याद रखेंगे। इसका शिलान्यास कब स्थापना, यहाँ पे देखिए तो सब लिख दिया, 2 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम बदल करके इंदिरा गांधी रखा गया। पहले इसका नाम क्या था, यहाँ देखिए, पहले इसका नाम था गोविंद वल्लभ पंत द्वारा द्वारा बनाया गया था, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, और बाद में इसका नाम बदल दिया गया था, हरि क्या बदल गया, इंदिरा गांधी हो गया था, ठीक है। हरिके बैराज बाउंड्री को, बैराज माने बांध होता है, ठीक है, जो बांध बनाया गया उसे क्या कहते हैं, बैराज। हनुमानगढ़ से सितावली, अब ये कहाँ है, तो इसको समझने के लिए आपको ऐसे फिर इंडिया, हम इंडिया ऐसे ही बना रहे हैं। मान लीजिए कि ये हो गया पंजाब, पंजाब में हनुमानगढ़, इधर पंजाब है, ठीक। अब वहाँ से और राजस्थान तक जो नहर का दूरी है वो 204 किलोमीटर है, तो इसमें हनुमानगढ़ है और इसमें क्या है, मसीतावली है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? तो वही है इंदिरा गांधी नहर, यहाँ देख सकते हैं इंदिरा गांधी नहर को। अगला 12 नंबर क्वेश्चन है, जो भी बहुत ही शानदार है। राजस्थान नहर, इंदिरा गांधी नहर किस नदी से जल प्राप्त करता है? तो ये सतलुज और ब्यास, ठीक है, ब्यास और सतलुज याद रखेगा, ये यही है इंदिरा गांधी नहर, दो नदियों के संगम से बना है, दो जगह मिलेगा, आगे मिलेगा आपको मैप में। अब इसको पहले गौर से समझिएगा। ये हो गई सतलुज नदी, समझिए ये हो गई सतलुज नदी, दूसरा कलर लेना पड़ेगा, हाँ ये ठीक है, ये हो गई आपकी सतलुज नदी, और इधर से आ रही है, देखिए ध्यान से देखिए, ये सतलज है और इधर से आएगी ब्यास, और ये आ करके यहाँ मिल गई, मिल गई तो इसको सीधा जाना चाहिए, तो यहाँ पर एक बांध बना दिया गया, और इधर भी एक यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ भी बांध बनाया गया, यही है हरिके बैराज, ठीक है। इधर से राजस्थान निकल जाएगा, इधर निकल जाएगा ये पाकिस्तान, ठीक है, आपको इंडिया के मैप में समझ में आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम हरिके बैराज से हुआ है, सिंपल। यहाँ अगला क्वेश्चन है, प्रादेशिक नियोजन, नियोजन माने प्लानिंग का संबंध किससे है? आर्थिक व्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों का विकास, परिवहन जल तंत्र का क्षेत्रीय अंतर, या फिर आपका क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम। यही हो जाएगा क्षेत्र का विकास, किसी भी क्षेत्र के विकास करने के लिए ना सरकार प्लानिंग करती है, है कि नहीं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आ गया वही सरदार सरोवर परियोजना, ये तो बहुत ही शानदार है। जैसे ही ऐसे बनाएंगे ना इंडिया, इंडिया बनाएंगे तो यहाँ पे ये गुजरात वाले इलाका में बनाया गया था सरदार सरोवर परियोजना। किस नदी पर बनाया गया था? तो सरदार जी एकदम देखना मजबूत मर्द की तरह होते हैं, तो नर्मदा नदी पर बनाया गया था, ठीक है। इसी के विरोध में मेगा पाटेकर की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन I T, देखो ऊपर अगर बढ़िया से देखेंगे तो इसका आंसर आप लोग सही कर देंगे, ठीक है।
सब काट दे रहे हैं ताकि कंफ्यूजन नहीं होगा। आईटीडी निम्नलिखित में से किस संदर्भ से वर्णित है? तो आपको बताए थे ना यहाँ पे समन्वित व्यापार विकास कार्यक्रम, यही हो जाएगा। एक मिनट थोड़ा सा इसको देखें, समन्वित विकास नहीं होगा, ये वाला टिक देख के मत मार दीजिएगा, ये वाला आपका आंसर होगा समन्वित जनजाति विकास, क्योंकि ये जनजाति से रिलेटेड है, ठीक है। आज आप पंचवर्षीय योजना, किस पंचवर्षीय योजना की अवधि 2007 से 12 हुई थी? अब मत कहिएगा बारहवीं, सुनिए ध्यान से, बारहवीं बारहवीं पंचवर्षीय योजना की शुरुआत हुई थी, तो उससे पहले ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना होगा, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की शुरुआत 2007 से 12, अब बारहवीं पंचवर्षीय की योजना की शुरुआत 2012 से 17 तक हुआ था, ये याद रखिएगा। अब आप इसका आंसर टिक कीजिए तो कमेंट कीजिएगा ना बाबू, तो याद हो जाएगा। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ गलत टिक लगा है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के 2007 से 12 तक, याद रखिएगा, 5 साल देख लीजिएगा। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि बताना है आपको कब से कब तक, तो बारहवीं हुआ था, 12 से शुरू हुआ था, 12 से 17। लास्ट क्वेश्चन इस लेसन का बहुत ही शानदार है। इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत, सतत माने होता है लगातार, ठीक है, कोई भी लगातार काम करते हो तो सतत, सततपोषणीय विकास के लिए इनमें से कौन सबसे महत्वपूर्ण कारक है? तो परितंत्र विकास, याद रखिएगा। तो ये 20 नंबर क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। अगर अच्छा लगा हो तो सेशन को शेयर करते रहिए, आपको अगर अच्छा लगा हो तो, और नहीं अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कर दीजिए, है ना कि चलो कोई बात नहीं। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेसन। कल वाला जो वीडियो अपलोड होगा वो पूरा का पूरा जो बुक लेसन बचा हुआ है, ये 9 लेसन है, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ एक ही वीडियो में कंप्लीट होगा। थोड़ा लंबा वीडियो बनेगा, लगभग 25 से 30 मिनट का वीडियो रहेगा और उसमें 3 लेसन कंप्लीट रहेगा। तो अगर आपको लग रहा होगा कि आपके लिए मेहनत हुआ है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले लेसन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।